दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करंट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Hello friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए भारतीय संविधान से रिलेटेड टॉप 25 क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और ये क्वेश्चन जो मैं आपके लिए सेलेक्ट करके लाया हूं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जाते हैं और पिछली परीक्षाओं में कई बार पूछे गए हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को आप हमारे साथ अंत तक देखते रहें। उसके अलावा दोस्तों, चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहे। और ये वीडियो प्लीज़ लाइक करें और इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि सभी की हेल्प हो सके। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, इस वीडियो में आप प्रैक्टिस सेट की तरह इसको सॉल्व कर सकते हैं। यदि आपसे सारे क्वेश्चन आते हैं तो सॉल्व कर लीजिए और आप देख लीजिए आपका कैसे तैयारी कैसे चल रही है। टोटल 25 क्वेश्चन है। लास्ट में कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर करिए। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ऑप्शन है J B Kripalani, K M Munshi, doctor Bhimrao Ambedkar, Jawaharlal Nehru. तो इसका आंसर आपको पता है दोस्तों, तो आप बता सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट, बार बार पूछा आता है ये। करेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ, ऑप्शन है जे बी कृपलानी। ठीक है, संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? याद रखिएगा जे बी कृपलानी। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय झंडे की अभिकल्पना को भारत के संविधान सभा में ग्रहण किया गया था। तो आपको बताना है कि राष्ट्रीय झंडे की अभिकल्पना को भारत के संविधान में कब ग्रहण किया गया था? जुलाई 1948 में, जुलाई 1950 में, जुलाई 1947 में, अगस्त 1947 में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, जुलाई 1947 में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? Doctor Rajendra Prasad, Pandit Jawaharlal Nehru, doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Sachchidanand Sinha. तो दोस्तों इसका राइट आंसर आप बता सकते हैं option D, doctor Sachchidanand Sinha. ठीक है, भारतीय संविधान के प्रथम दिन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो ये तो आपको पता होगा, लेकिन ये बार बार पूछा गया है प्रत्येक बहुत एग्जाम में। दोस्तों, भारत के संविधान का निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को कहा गया है। ठीक है, संविधान का जनक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। भारत का संविधान कब लागू हुआ था? दोस्तों, भारत का संविधान कब लागू हुआ था आपको सबको पता है ये, तो यानी आज ही के दिन 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ था भारत का संविधान। ठीक है, आज रिपब्लिक डे भी है। ठीक है, तो आप सभी को रिपब्लिक डे की बहुत सारी शुभकामनाएं।
भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो ये क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया एग्जाम में, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? दस, बारह, तेरह, पंद्रह। तो टोटल पंद्रह सदस्यों की संख्या थी, ठीक है। महिला सदस्यों की संख्या बात की जाए तो पंद्रह सदस्य थी, ठीक है। भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? गणतंत्र क्यों कहा जाता है दोस्तों? ये बहुत कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन है, आप बता सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ दोस्तों राज्य का जो प्रमुख होता है यानी राष्ट्र का जो प्रमुख होता है वो एक निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होता है, ठीक है। जैसे कि भारत के राष्ट्रपति हैं वो पाँच वर्षों के लिए निर्वाचित होते हैं, निर्धारित एक निश्चित समय के लिए निर्धारित होते हैं, ठीक है। तो गणतंत्र क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ का जो राष्ट्र का प्रमुख होता है निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होते हैं। भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था इंग्लैंड से ली गई है? तो आप बता सकते हैं इंग्लैंड के से कौन सी विशेष व्यवस्था ली गई है? संसदीय प्रणाली, संघीय प्रणाली, मूल अधिकार या सर्वोच्च न्यायपालिका। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संसदीय प्रणाली, ठीक है। इंग्लैंड से कौन सी व्यवस्था ली गई? संसदीय प्रणाली। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है, यानी आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं? तो ये भी बार बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है, इसका आंसर आप जरूर बताएं। तो नीति निदेशक सिद्धांत दोस्तों आयरलैंड के संविधान से लिया, ठीक है, आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है ये नीति निदेशक सिद्धांत, ठीक है। संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने बनाया है? संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने बनाया? तो ये बनाया कनाडा ने, ठीक है, option C Canada. Question number eleven है, कौन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है? जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है दोस्तों लोकसभा, ठीक है, लोकसभा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है? आपको बताना है कि भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में लोकसभा के गठन संबंधी प्रावधान किया गया है। आर्टिकल 81, आर्टिकल 331 या दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 81, ठीक है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के गठन संबंधी प्रावधान किया गया है? आर्टिकल 81 में, ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी संख्या निर्धारित की गई थी? तो आपको बताना है कि मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? 500, ठीक है, 500, 500, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। लोकसभा के अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? लोकसभा में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? 543, 545, 547 या 552। तो इसका करेक्ट आंसर जरूर बताएं दोस्तों।
ऑप्शन डी पाँच सौ बावन, ठीक है। लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? पाँच सौ बावन, तो आप याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत करता है? दो, चार, छः, बारह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो, ठीक है। राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत करता है? दो, दो प्रतिनिधियों को मनोनीत करता है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, प्रथम पूर्णतः गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह, वीपी सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। प्रथम पूर्णतः गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के पहले सिख प्रधानमंत्री कौन थे? Manmohan Singh, Montek Singh Ahluwalia, S S Ahluwalia, captain Amarinder Singh. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका दोस्तों मनमोहन सिंह भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री थे। अभी तक पद पर रहते हुए कितने प्रधानमंत्री की मृत्यु हुई है? दो, तीन, चार, पाँच। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका दोस्तों तीन, ठीक है, तीन। लोकसभा में विश्वास मत प्राप्त करने के पहले ही त्यागपत्र देने वाले प्रधानमंत्री हैं चौधरी चरण सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त दोनों, ठीक है, चौधरी चरण सिंह और अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई है? Britain, Belgium, France, Switzerland. Correct answer हो जाएगा इसका ब्रिटेन में, ठीक है। संसदीय शासन प्रणाली किस देश में विकसित हुई थी सर्वप्रथम? ब्रिटेन में, याद रखेंगे। भारत सरकार का प्रमुख विधि अधिकारी कौन होता है? भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है आपको बताना है। भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत उच्चतम न्यायालय का पंजीयक, भारत के विधि मंत्री, भारत के महान्यायवादी। तो इसका करेक्ट आंसर बताइए दोस्तों। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारत का महान्यायवादी, ठीक है, ऑप्शन डी। तो आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भारत का सरकार का प्रमुख विधि अधिकारी कौन होता है? भारत का महान्यायवादी, ठीक है, attorney general of India, English में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। और वर्तमान में कौन है? के के वेणुगोपाल। ये भी याद रखेंगे, वर्तमान में के के वेणुगोपाल हैं भारत के महान्यायवादी। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? तो ये होती है दोस्तों राज्यपाल में, ठीक है। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? राज्यपाल में। राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? मुख्यमंत्री, राज्यपाल, मुख्यमंत्री का सचिव या मुख्य सचिव? करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्यपाल, ठीक है। राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? राज्यपाल। भारतीय राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? करते हैं दोस्तों राष्ट्रपति, ठीक है, ऑप्शन डी। भारतीय राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति।
राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? राज्य के मुख्यमंत्री को, प्रधानमंत्री को, संसद को, राष्ट्रपति को। तो ये देते हैं राष्ट्रपति को, ठीक है, प्रेसिडेंट को। किसको देते हैं अपना त्यागपत्र? राष्ट्रपति को, ठीक है। तो ये थे दोस्तों संविधान से संबंधित 25 अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक जरूर करें, शेयर करें और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब किया, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, इससे आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहेगी। इस वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर आप बहुत सारे वीडियोस देख सकते हैं जीके से रिलेटेड, और आप डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें दोस्तों, नहीं देखते हैं तो हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। और आपको नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और ये वीडियो आपको कैसा लगा उसका भी। और यदि आपने पूरा क्वेश्चन सॉल्व किया है तो अपना स्कोर जरूर सबमिट करें, ठीक है। तो एक बार फिर से आपको गणतंत्र दिवस की बहुत सारी शुभकामनाएं दोस्तों। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।